Hello everyone, I welcome you all once again on your own YouTube channel Passport Helpline, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ पासपोर्ट और वीजा संबंधित और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण जानकारियां दी जाती हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो पासपोर्ट मेकिंग का जो सबसे टफ पोजीशन होता है, जो सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, पुलिस वेरिफिकेशन और पुलिस वेरिफिकेशन में लगने वाले डॉक्यूमेंट्स को लेकर। दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, स्पेशली वैसे लोग जिन्होंने बिल्कुल न्यू और फ्रेश पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है, उन्हें कुछ आइडिया नहीं होता है कि पुलिस वेरिफिकेशन के टाइम में उनसे क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओवरऑल उन्हें इस बात का आइडिया नहीं रहता है कि किस तरीके से जो है जब पुलिस वालों से उनकी मीटिंग होगी, जब पुलिस वाले उनके घर पे उनके एड्रेस पे आएंगे तो उन्हें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट शो करने हैं और साथ ही साथ उनके किन सवालों का जवाब देना है। लोगों के मन में बहुत तरह के सवाल रहते हैं आ, कि कहीं मुझे आ, कोई विटनेस तो नहीं ले जाना पड़ेगा, कहीं मुझे अपने आस पड़ोस के आ, लोगों का कुछ आधार कार्ड, पैन कार्ड तो नहीं दिखाना होगा। ओवरऑल गाइज, आज के इस वीडियो में आपको पूरा जो है स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, स्पेशली डॉक्यूमेंटेशन को लेकर जो कि रिक्वायर्ड होता है पुलिस वेरिफिकेशन के टाइम में। तो बेसिकली गाइज, यहाँ पे पासपोर्ट बनवाने के दो फेज होते हैं। पहला होता है एप्लीकेशन और अपॉइंटमेंट और दूसरा होता है पुलिस वेरिफिकेशन। और जब इन दोनों का मैचिंग आपस में हो जाता है, दोनों चीज़ें सक्सेसफुली हो जाती हैं, तब जो है आपका पासपोर्ट बनकर आपके घर पे आ जाता है। ऐसे में आपको ज़रूरी है कि आपको इन दोनों प्रक्रियाओं को बिल्कुल सही ढंग से और कह सकते हैं कि बिल्कुल आपको सिस्टम वाइज जो भी रिक्वायरमेंट होता है आपको वो पूरा करना ज़रूरी है। अगर इसमें अगर आप किसी भी एक चीज़ में अगर आपसे कोई चूक हो जाती है तो आपका एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है या फिर वो पेंडिंग में रह जाता है और आपका जो पासपोर्ट है वो नहीं बनता है। तो बेसिकली गाइज, यहाँ पे ऑनलाइन जो है अप्लाई करना बहुत ईजी है, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं, तो यहाँ पे कहीं भी कोई भी दिक्कत का सामना करना हमें नहीं पड़ता है। उसके बाद हम एक जो है फिक्स स्लॉट का टाइमिंग ले लेते हैं अपॉइंटमेंट के लिए और हमें जो है अपने नज़दीकी पासपोर्ट सेवा केंद्र पे या फिर जो इंडियन पोस्ट का जो काउंटर होता है वहाँ पे जाकर हम सक्सेसफुली अपना अपॉइंटमेंट कंप्लीट कर लेते हैं। और उसके बाद जो है हमारी फाइल को पुलिस वेरिफिकेशन के लिए इनिशिएट कर दिया जाता है और हमारा जो भी वेरिफिकेशन का फाइल है हमारे घर के जो नज़दीकी थाना है वहाँ पे पहुँचा दिया जाता है। और उसके बाद जो है असली जो है आपका परीक्षा जो है वो चालू होता है कि आपको जो है अपना एड्रेस वेरिफिकेशन कैसे पास करवाना है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात है कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स दिए हैं अपॉइंटमेंट के टाइम में, जैसे कि आपने अपने आईडी प्रूफ के लिए और एड्रेस प्रूफ के लिए आपको कम से कम जो है दो प्रूफ देना होता है। आ, केवल एक प्रूफ से वहाँ पे एक्सेप्टेड नहीं होता है। आप या तो आपने आधार कार्ड दिया होगा, पैन कार्ड दिया होगा, या फिर अपने ड्राइविंग लाइसेंस दिया होगा, वोटर आईडी कार्ड दिया होगा। कुल मिला जुला के ये आपने कहीं ना कहीं जो है दो डॉक्यूमेंट आपने वहाँ पे दिए होंगे।
तो जाहिर सी बात है पासपोर्ट ऑफिसर ने आपके उन्हीं दो डॉक्यूमेंट के ऊपर जो है आपका जो एप्लीकेशन है उसको एक्सेप्ट कर लिया है, तभी आपका जो अपॉइंटमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि आपने वो जो दो डॉक्यूमेंट वहाँ पे लगाए थे वो बिल्कुल वैलिड है, जेन्यून है, और अब आपको सिर्फ वही प्रूफ करना है कि जो आपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे दिए हैं वो वाकई में रियल है या नहीं है। यहाँ पे जो है आपको दो चीज़ें प्रूफ करने करनी होती है पुलिस वेरिफिकेशन में। पहला जो है आपका सिटीजनशिप, जो कि सबसे जो है मेन मुद्दा होता है Passport Verification का। लेकिन कांग्रेट्स, अगर आप एक हिंदू हैं, अगर आपका नाम सूरज है, दीपक है, चंदन है, कुछ भी है, राहुल है, अभिषेक है, तो भाई ये नाम से ही लग रहा है कि भैया ये तो इंडियन ही होगा। अगर आप हमारे टाइटल से ही पता चल जाता है। अब दुनिया में यादव, फॉर एग्जाम्पल, दुनिया में यादव, गुप्ता भारत छोड़कर तो किसी और देश में रहते नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि ये पक्का इंडियन है, उसका जो है तो हमारी नेशनैलिटी वहीं पे प्रूव हो जाती है। अब उसके बाद बात आती है पुलिस वेरिफिकेशन का जो दूसरा जो है मोटिव होता है वो ये चेक करने का कि इसके ऊपर कोई पेंडिंग क्रिमिनल चार्जेस तो नहीं है, कोई केस वगैरह तो नहीं है, कोई डिफॉल्टर वगैरह तो नहीं है। तो इसके लिए जो है अपना पुलिस डिपार्टमेंट के पास अपना एक पोर्टल होता है, उनका अपना एक सर्वर होता है, जहाँ पे वो आपका नाम और आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका फादर नेम डालकर जो है उनका नेशनल लेवल पे एक अपना एक पोर्टल होता है, वहाँ से वो इन्फॉर्मेशन निकाल लेते हैं। साथ ही साथ आपके जो नज़दीकी थाने में जो भी आपकी फाइल जाएगी वहाँ से वो वहाँ के एफ I R जो डायरी होती है वहाँ से आपका नाम निकाल लेते हैं। कुल मिला जुला के ये कि हम में से 99% ऐसे लोग होते हैं जिनके ऊपर कोई क्रिमिनल चार्जेस नहीं होते हैं, तो ऐसे में घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो बेसिकली आपने अपना नेशनैलिटी प्रूव कर लिया, चूंकि आपके नाम से ही आपका नेशनैलिटी झलकता है और आपके ऊपर जो क्रिमिनल चार्जेस है ही नहीं, तो इसके अलावा आपको और कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है कि लोग मुझसे कमेंट में बताते हैं, आ, मुझे मैसेजेस आते हैं पर्सनली कि सर जो है पुलिस वाले जो है वो मेरे से बिजली का बिल मांग रहे थे, आ, मेरे से जो है वो पानी का बिल मांग रहे थे। तो यार चलो ठीक है, अब ये बताओ कि पासपोर्ट जो है वो नेशनल लेवल पे डॉक्यूमेंट है, मतलब कि कोई बंदा अगर कोई गांव के, मतलब कि बिहार के किसी छोटे से गांव से पासपोर्ट बनवा रहा है और कोई मेट्रो सिटी जैसे कि दिल्ली से बनवा रहा है, दोनों का जो पासपोर्ट बनकर आएगा वो बिल्कुल सेम होगा, सेम लंबाई, सेम चौड़ाई, अंदर में सारे डिटेल्स बिल्कुल सेम होंगे। मतलब बाहर से देखकर कोई नहीं बता पाएगा कि ये पासपोर्ट बिहार का है और ये दिल्ली का है। क्यों? क्योंकि ये इंडिया का है, या इसमें भेदभाव नहीं होता है। तो आप मेरे को ये बताओ, जो लोग ये सोचते हैं कि यार पासपोर्ट बनवाने के लिए हमें पानी का बिल देना पड़ता है, ठीक है, अगर आप दिल्ली से हैं तब तो आप पानी का बिल दे दोगे क्योंकि दिल्ली में जो है पानी का बिल आता है। लेकिन अगर कोई बिहार के किसी गांव से है जहाँ तक, जहाँ पे सप्लाई वाला पानी जाता ही नहीं है, लोग का अपना चापाकल है, अपना बोरिंग करवा रखा है उन्होंने, तो भैया वो कहाँ से बिल दिखाएंगे पानी का?
तो सोचने वाली बात है, ये जो छोटी छोटी क्वेश्चंस लोगों के मन में आते हैं कि बिजली बिल दिखाओ, भाई क्यों बिजली बिल दिखाना? बिजली बिल दिखा के क्या प्रूफ कर लोगे? जब तुम्हारा वोटर आईडी कार्ड बना हुआ है, जब तुम वोटर हो अपने देश में, जब तुम्हारा पैन कार्ड बना हुआ है, परमानेंट अकाउंट नंबर, तुम्हारे आधार कार्ड बना हुआ है, सरकार के पास तुम्हारे सभी डिटेल्स हैं, तो इसमें झूठ का जो है के, के तरीके से इसको और ज़्यादा लंबा खींचने के लिए जो है लोग आ, जो लोगों के मन में इस बात को लेकर डाउट रहता है कि उन्हें पानी का बिल दिखाना पड़ेगा क्या, मुझे जो है आ, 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 बिजली का बिल दिखाना पड़ेगा क्या, मुझे रेंट एग्रीमेंट दिखाना पड़ेगा क्या। तो भाई गलती से भी रेंट एग्रीमेंट का नाम लेना भी नहीं, मैं तो ये साफ बता रहा हूँ। अगर तुमने वेरिफिकेशन के टाइम में अगर रेंट एग्रीमेंट दिखा दिया तो तुम्हारा वेरिफिकेशन वहीं पे फेल है, क्योंकि रेंटेड प्रॉपर्टी पे कहीं भी वेरिफिकेशन होता नहीं है। इसीलिए आपको बार बार कहा जाता है कि आपको अपने परमानेंट एड्रेस, जहां पे आपका प्रॉपर अपना प्रॉपर्टी है, अपना घर है, आपको वहीं से जो है आपको पासपोर्ट अप्लाई करना है, जो कि आपका अपना एड्रेस हो। आप किसी और के घर में रह रहे हैं और आप चाहते हैं कि वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन हो जाए, तो आपका तो वहाँ पे कोई एग्जिस्टेंस है नहीं, तो आप तो वहाँ पे ये प्रूफ नहीं कर पाओगे कि आपका ये पर अपना एड्रेस है, तो वहाँ पे इस केस में जो है आपका वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। सो दोस्तों, पुलिस वेरिफिकेशन में हमेशा है इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको डॉक्यूमेंटेशन है वो लंबा नहीं खींचना चाहिए। लोग सोचते हैं कि मैं पचास तरह के पचास डॉक्यूमेंट दिखाऊंगा तो ये स्ट्रॉन्ग एविडेंस हो जाएगा, तो यही सबसे बड़ी भूल होती है। इससे जो है आपका केवल और जितना डॉक्यूमेंटेशन बढ़ेगा उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी। आपको इतना कुछ करना ही नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ जो है आपने जो वहाँ पे दिखाया है पासपोर्ट सेवा केंद्र में अपॉइंटमेंट के समय में जो दो डॉक्यूमेंट, वही डॉक्यूमेंट यहाँ आपको भी दिखाने हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखे कि लोग अपने गाड़ी का आरसी या फिर उनके ऊपर कोई लोन चल रहा है वो ठीक है, वो अपने ज़मीन का कागज़ या फिर उनका आर्म्स लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस, ये वो ये दिखा दिखा कर एल आई सी का बीमा पॉलिसी, लाइफ इंश्योरेंस, तमाम तरह के इतना मोटा फाइल बनाकर बैठे रहेंगे कि पुलिस वाले आएंगे मैं उनको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे होता ठीक उल्टा है, चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं और आपका एप्लीकेशन जो है वो पेंडिंग में रहेगा। इसीलिए गाइज इस वीडियो से मैं आपको कंप्लीट आपको बता रहा हूँ बार बार कि आपको डॉक्यूमेंटेशन ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है। आपने जो अपॉइंटमेंट के टाइम में जो अपने दो डॉक्यूमेंट दिखाए थे वही डॉक्यूमेंट आपको अपने ओरिजिनल फॉर्म में रखने हैं पुलिस वेरिफिकेशन के टाइम में भी। इससे एडिशनल ना ही आपको पानी का बिल दिखाना है, ना ही आपको बिजली का बिल दिखाना है, रेंट एग्रीमेंट का तो नाम लेना ही नहीं है, ना ही आपको आरसी दिखानी है, ना ही आपको एलआईसी दिखानी है, ना ही आपको जो है लोन का कुछ भी आपको एडिशनली कुछ करना ही नहीं है भाई साहब, आपको केवल पासपोर्ट बनवाना है, ठीक है। तो वो सभी चीज़ें जो होती हैं वो वीज़ा के लिए होती हैं, जिसमें आपको स्ट्रॉन्ग एविडेंस दिखाना पड़ता है कि हाँ भाई आप इंडिया में हैं, वेल सेटल हैं, और अगर आप टूरिस्ट वीज़ा लेंगे तो वापस आएंगे, तो वो वीज़ा के लिए होता है। पासपोर्ट के लिए इतना लंबा चौड़ा करने की ज़रूरत है ही नहीं।
तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो से आपका पिक्चर बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा, आपका माइंडसेट बिल्कुल तैयार हो गया होगा कि अगर आने वाले टाइम में अगर आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो पुलिस वेरिफिकेशन में आपको कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं और कौन-कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है। अपार्ट फ्रॉम that अगर आपके मन में कोई और कंफ्यूजन है, कोई और दिक्कत है, कोई या, या फिर किसी और इशू का अगर आप सामना करना कर रहे हैं तो आप लोग बेशक मुझे कमेंट कर सकते हैं। चैनल के अबाउट सेक्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मैंने दिया हुआ है। मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के प्रॉब्लम को सॉल्यूशन देने में। सो दोस्तों तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। जय हिंद।